नमस्कार दोस्तों, मैं नितिन और स्वागत है आपका मेरे चैनल TECH NITIN पर। दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको कम्प्लीटली प्रोसेस बताने वाला हूँ कि आप किस तरह से wordpress से Blogger में ट्रांसफ़र हो सकते हैं विदाउट लूजिंग योर रैंकिंग। ठीक है, सो दोस्तों आज की वीडियो में कंप्लीट आप बने रहेगा, आपको कंप्लीट नॉलेज यहाँ पे मिलने वाला है। सो चलिए हम हमारी वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले यदि आप नए मेरे चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन आइकन भी प्रेस कीजिए ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। आपको कोई सवाल है, सुझाव है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कीजिए और वहाँ पे आप मुझे डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं यदि आपके कोई सवाल है या फिर सुझाव देने के लिए। सो चलिए हम हमारी वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों देखिए, यदि आपके पास wordpress पे आपकी वेबसाइट है और आपको होस्टिंग का कॉस्ट काफ़ी ज़्यादा पड़ रहा है या फिर आपकी जो वेबसाइट है उतना अर्निंग नहीं कर रही है जितना आप wordpress की होस्टिंग पे लगा रहे हैं और सिर्फ आप डोमेन का खर्चा यहाँ पे उठा सकते हैं, wordpress से जो है अपनी वेबसाइट Blogger पे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। दोस्तों मैंने काफ़ी सारे वीडियोस सर्च की क्योंकि मैं ऑलरेडी अपने wordpress की वेबसाइट Blogger पे ट्रांसफ़र कर चुका हूँ। मैंने काफ़ी सारे वीडियोस यूट्यूब पे सर्च किए, बट उन्होंने सिर्फ क्या किया है, wordpress से जो एक्सएमएल फाइल डाउनलोड होती है, जो बैकअप फाइल डाउनलोड होती है उसको जो एक वेबसाइट है वो मैं आपको आगे बताऊंगा, उसमें Blogger के लिए जो फाइल है बैकअप की वो कन्वर्ट करके सिर्फ अपलोड करके बताई है, लेकिन उसके आगे की प्रोसीजर उन्होंने नहीं बताई है। सो वीडियो आप कंप्लीट ज़रूर देखिएगा, आपके काम की हो सकती है। दोस्तों देखिए कंप्लीट step by step आज की वीडियो में बताऊंगा। Sitemap से लेके गूगल सर्च कंसोल में आप जो Sitemap सबमिट करेंगे वो मैं बताऊंगा किस तरह से करना है, किस तरह से रिमूव करना है अपनी वेबसाइट को, देन एनालिटिक्स का डेटा आपको किस तरह से अपडेट करना है वो भी बताऊंगा। दोस्तों इसके लिए मुझे अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे लेके जाना पड़ेगा और वहाँ पे मैं आपको कंप्लीट प्रोसीजर बताऊंगा किस तरह से करना है।
ओके दोस्तों, हम आ गए हमारे कंप्यूटर की स्क्रीन पे। दोस्तों सबसे पहले आपको जो है आपके wordpress डैशबोर्ड पे लॉगिन कर लेना है। उसके बाद आपको टूल्स एक्सपोर्ट ऑल कंटेंट पे जाके एक एक्सपोर्ट फाइल डाउनलोड करनी है। इसमें क्या होगा, आपका सारा डाटा यहाँ पे रहेगा, जैसे कि पोस्ट, पेजेस, उसके बाद कमेंट्स। उसके बाद आपको गूगल पे आना है। गूगल पे आने के बाद wordpress to Blogger XML converter पे आपको एक सर्च क्यूरी डालनी है। ठीक है, जैसे आप सर्च करोगे यहाँ पे एक फर्स्ट वेबसाइट आएगी wordpress to Blogger converter dot appost dot com, यहाँ पे आपको आना है। उसके बाद आपको करना क्या पड़ेगा, जो भी आपने एक्सपोर्ट फाइल डाउनलोड की थी wordpress से उसे यहाँ पे अपलोड करके एक Blogger के लिए एक्सएमएल फाइल डाउनलोड करनी पड़ेगी। वो इसलिए क्योंकि जो फाइल आप wordpress से एक्सएमएल फाइल डाउनलोड होती है वो Blogger पे सपोर्ट नहीं करती है, तो सपोर्ट के लिए आपको यहाँ पे कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो ये फाइल जो है मैंने wordpress से अपने डाउनलोड की थी, इसको मैं वहाँ पे अपलोड कर देता हूँ। तो वापस चलते हैं उस वेबसाइट पे। यहाँ पे आपको चूज़ फाइल पे क्लिक करना पड़ेगा। चूज़ फाइल पे आप जैसे क्लिक करोगे एक डायलॉग बॉक्स ओपन होगा, वहाँ पे आपको वो फाइल को अपलोड कर देना है। तो इस फाइल को मैं सिलेक्ट करता हूँ एंड ओपन कर देता हूँ and then click on convert.
थोड़े समय के बाद ये फाइल जो है आपकी डाउनलोड हो जाएगी। जितना आपके वेबसाइट पे डेटा रहेगा उतना समय ये लेगी। हमारे वेबसाइट पे काफ़ी कम डेटा था इसलिए ये जल्दी से डाउनलोड हो गई है। देखिए इस तरह से Blogger export dot X M L इस नाम से फाइल डाउनलोड होगी। ये फाइल हमारे डाउनलोड सेक्शन में डाउनलोड हुई है, तो यहाँ से हमें फिर Blogger पे इसे अपलोड करना पड़ेगा। तो सिंपली आपके Blogger पे आइए, सेटिंग पे जाइए, इसके बाद आपको अदर पे जाना पड़ेगा। अदर पे जाने के बाद आपको यहाँ पे इंपोर्ट कंटेंट का एक ऑप्शन दिखाई देगा, वहाँ पे आपको क्लिक करना पड़ेगा। जैसे आप क्लिक करोगे इस तरह से एक बॉक्स आएगा, यहाँ पे I am not a robot पे टिक लगाइएगा एंड इंपोर्ट फ्रॉम कंप्यूटर पे आपको क्लिक करना पड़ेगा। दोस्तों क्लिक होने के बाद एक डायलॉग बॉक्स ओपन होगा जहाँ पे हमें उस फाइल को चूज़ करना पड़ेगा जो हमने अभी-अभी कन्वर्ट की थी। तो देखिए डाउनलोड सेक्शन में मैं आ गया हूँ। Blogger export dot X M L पे मुझे क्लिक करना पड़ेगा एंड देन ओपन पे क्लिक करना पड़ेगा। आपका सारा डेटा मीन्स आपके पोस्ट पेजेस और आपके कमेंट्स Blogger पे सक्सेसफुली अपलोड हो जाएंगे। दोस्तों देखिए अभी आपको एक वेबसाइट पे आना है जिसका यूआरएल है labnol dot O R G slash blogger slash site map. इस वेबसाइट का यूआरएल मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। यहाँ से आप क्या कर सकते हैं, Sitemap को जनरेट कर सकते हैं। दोस्तों जब आप wordpress यूज़ कर रहे होंगे उसमें उस समय आपने Sitemap, अ, सबमिट किया होगा, लेकिन वो Sitemap अभी काम नहीं करेगा, आपको नया Sitemap वहाँ पे अपलोड करना पड़ेगा। उसके लिए सबसे पहले आप उस प्रॉपर्टी को रिमूव कर लीजिए और फिर से फिर उसी प्रॉपर्टी को ऐड करके इस Sitemap को हम सबमिट करेंगे। तो यहाँ पे सिंपली जनरेट Sitemap पे क्लिक कीजिए, आपकी वेबसाइट डाल के ये कोड जो है आपको मिल जाएगा। इस कोड को आपको कॉपी करना पड़ेगा। wordpress में क्या होता है, ऑटोमेटिकली योस्ट एसईओ प्लगइन या फिर जो भी एसईओ प्लगइन आप यूज़ करते हो वो ऑटोमेटिकली Sitemap बना पे गूगल सर्च कंसोल में सबमिट कर देता है, लेकिन Blogger पे जो है आपको अपने हाथों से बना के वहाँ पे डालना पड़ता है। तो सिंपली आपको यहाँ पे कॉपी करना पड़ेगा इस यूआरएल को, सॉरी इस कोड को, और आपको Blogger में सर्च प्रेफरेंस में सेटिंग में आके यहाँ पे देखिए custom robot dot T X T पे यस लगा के इस बॉक्स में आपको वो कोड को पेस्ट करना है और सेव चेंजेस पे क्लिक कर देना है।
सो ये ऑटोमेटिकली जो है सेव हो जाएगा। दोस्तों देखिए, जब तक आप इस तरह से प्रोसेस फॉलो नहीं करेंगे तब तक आपकी वेबसाइट सही तरीके से तैयार नहीं होगी आपके Blogger के लिए। दोस्तों देखिए, उसके बाद हमें गूगल एनालिटिक्स में आपकी प्रॉपर्टी मीन्स हमारी प्रॉपर्टी को ऐड करना है। सो, दोस्तों यहाँ पे देखिए क्रिएट प्रॉपर्टी, सबसे पहले एनालिटिक्स ओपन कीजिए, एडमिन पे आइए, सबसे नीचे एडमिन मिलेगा, वहाँ पे क्रिएट प्रॉपर्टी पे आप क्लिक कीजिएगा। इस तरह से आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा। यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक कीजिए, जो कि हमारी वेबसाइट है इसलिए हमने वेबसाइट सिलेक्ट किया। यहाँ पे आप अपने वेबसाइट का नेम दे दीजिए। यदि आपकी वेबसाइट पहले से ही सबमिट है तो आप सिंपल जो कोड आपको मिला होगा ट्रैकिंग कोड, उसी को Blogger में डाल दीजिए। ऑटोमेटिकली जो है आपकी वेबसाइट का डाटा यहाँ पे शो होने लगेगा। दोस्तों यदि आप नए मीन्स आपने एनालिटिक्स में नहीं डाली उसके उनके लिए मैं ये बता रहा हूँ। तो यहाँ पे आपकी वेबसाइट का यूआरएल डालिए, देन यहाँ पे कैटेगरी चूज़ कर लीजिएगा अपने वेबसाइट की कैटेगरी के हिसाब से। सो, यहाँ पे मैं जॉब एंड एजुकेशन चूज़ कर लेता हूँ। यहाँ पे अपना टाइम जोन सिलेक्ट कर लीजिए, आप इंडिया से हो तो इंडिया का चूज़ कीजिए, अदर कंट्री से हो तो अदर कंट्री का चूज़ कीजिए। उसके बाद सिंपली क्रिएट पे आपको क्लिक करना है। यदि आपकी प्रॉपर्टी ऑलरेडी ऐड है तो आपको एक कोड मिलेगा जो कि आपको आगे मैं दिखाता हूँ, और जो नए हैं जिन्होंने अब तक नहीं ऐड की थी उनको बता दूँ, इस तरह से कोड आपको मिलेगा क्रिएट करने के बाद। इस कोड को आपको कॉपी करना है, आपके Blogger की थीम पे आना है और एडिट एचटीएमएल पे क्लिक करना है। यहाँ पे थीम पे कहीं पे भी क्लिक करना है एचटीएमएल पे और कंट्रोल एफ प्रेस करना है। यहाँ पे आपको हेड आपको सर्च करना है, इस तरह से हेड सर्च कीजिए ब्रैकेट्स में, और यहाँ पे देखिए चौथे नंबर पे ही है, उसके जस्ट नीचे आपको कोड पेस्ट करना है। तो देखिए ये कोड मैंने ऑलरेडी पेस्ट कर रखा है जो कि एनालिटिक्स का कोड है। तो इस तरह से कोड पेस्ट करके आपको सेव कर लेना है। अगेन ट्रैकिंग आईडी को कॉपी करना है और अगेन आपको सेटिंग में अदर में आके गूगल एनालिटिक्स यहाँ पे देखिए वेब प्रॉपर्टी आईडी, यहाँ पे जो है आपको उस कोड को पेस्ट करना है। तो हम यहाँ पे पेस्ट कर लेते हैं एंड देन सेव सेटिंग पे आप जैसे क्लिक करोगे आपकी सेटिंग्स जो है सेव हो जाएगी। अब आपकी वेबसाइट का सारा डेटा जो है वो एनालिटिक्स में शो करेगा। अब दोस्तों आती है सर्च कंसोल की बारी। सबसे पहले आप क्या कीजिए, पुरानी जो वेबसाइट आपकी सबमिट होगी उसको रिमूव कर लीजिए और अभी आपको सेम वेबसाइट को अगेन ऐड करना है। उसके लिए सिंपली इस तरह से वेलकम पेज आपको आएगा। यदि आप ऑलरेडी वेबसाइट्स अलग-अलग वेबसाइट आपकी सबमिट है तो न्यू प्रॉपर्टी पे क्लिक करोगे तो इस तरह से ये पेज आपको दिखाई देगा गूगल सर्च, सर्च कंसोल में।
तो यहाँ पे मैं वेबसाइट डाल देता हूँ और यहाँ पे कंटिन्यू आप जब करोगे, मेरी ऑलरेडी ऐड है तो आपको कंटिन्यू करना है। आपकी ओनरशिप ऑटोमेटिकली वेरीफाई हो जाएगी गूगल एनालिटिक्स के कोड से। और सिंपली उसके बाद आपको Sitemap पे आना है और यहाँ पे Sitemap डॉट एक्स एम एल इस तरह से लिख के आपको सबमिट कर देना है। तो जैसे लिखोगे उसके थोड़ी देर बाद आपको यहाँ पे सबमिट का बटन दिखा देगा। देखिए सबमिट जैसे ही करोगे तो इस तरह से आपका Sitemap थोड़ी देर में सबमिट हो जाएगा। दोस्तों कुडंट फेच यदि बताता है तो आपको मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करके वहाँ पे पूछना है मुझे, मैं आपको उसका बता दूंगा सोल्यूशन क्या है। तो सो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक बटन जरूर प्रेस कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को इसी तरह के वीडियोस के लिए। Thank you very much and have a nice day.